हेलो, कैसे आप सब? उम्मीद करता हूँ आप भी अच्छे होंगे। तो मैं आज आपसे दोबारा जुड़ते हुए टेट चैनल के माध्यम से, तो मैं आज आपके लिए सी टेट हिंदी का सिलेबस लेके आया हूँ, जिससे मैं आज आपको हिंदी का पूरा सिलेबस बता दूंगा, पेपर फर्स्ट एंड सेकंड दोनों का, जिससे आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे और आपको पता चल जाएगा कौन सा हिंदी में कौन सा क्या नाम, कौन सा विषय कितने नंबर का है और कितने के आपको कितने पढ़ने की ज़रूरत है, तो आपको सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। और अब मैं आपको आपका हिंदी का सारा सिलेबस करवाऊंगा, जिससे आपको हिंदी के सारे डाउट क्लियर होंगे और आपको अब घबराने की ज़रूरत नहीं है। लॉकडाउन में तो इसका मतलब ये नहीं कि आपकी पढ़ाई रुक जाएगी या कुछ हो जाएगा, तो आपको इस इस तरह से घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो टेस्ट लर्न से जुड़े रहना और मैं आपकी हर तरह से मदद करूंगा, जिसमें आपके मॉक टेस्ट, जो प्रेस पेपर होंगे और सिलेबस सारा कवर करवाया जाएगा टेस्ट लर्न के चैनल के माध्यम से। तो टेस्ट लर्न चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये है सी टेट पेपर फर्स्ट, जो कक्षा फर्स्ट टू फिफ्थ के बच्चों को के पढ़ाने वाले टीचरों के लिए होता है। एक एलिजिबिलिटी टेस्ट है, आपको पता ही होगा। तो इसमें आपको सबसे पहला विषय बाल विकास एवं शिक्षण, इसके आपको तीस क्वेश्चन देखने को मिलेंगे पेपर में और ये तीस नंबर का ही होता है। दूसरा सब्जेक्ट होता है गणित का, इसमें भी आपके तीस नंबर का तीस नंबर के क्वेश्चन होते हैं और तीस ही क्वेश्चन होते हैं। अगला होता है भाषा वन। दोस्तों भाषा वन, इसमें काफ़ी बच्चों को डाउट रहता है, तो मैं आपको बता देता हूँ। भाषा वन वह होती है जैसे कि आपने जो आपने फॉर्म भरा होगा तो उसमें आपने मान लो पहले हिंदी हिंदी लैंग्वेज भरी है, तो आपकी फर्स्ट लैंग्वेज हिंदी है, तो आपको पेपर में भी पहले फर्स्ट लैंग्वेज हिंदी को ही अटैम्प्ट करना होगा, सेकेंड लैंग्वेज इंग्लिश को करना होगा। अगर अगर आपने इंग्लिश लैंग्वेज फर्स्ट सुनी है तो आपकी सेकंड लैंग्वेज हिंदी होगी, उसके अकॉर्डिंग आपको पेपर को अटैम्प्ट करना होगा। काफ़ी बच्चे गलती कर देते हैं उसमें, जैसे उन्होंने पेपर में तो हिंदी भर देते हैं जब फॉर्म भरते हैं, और पेपर में वो पहले इंग्लिश लैंग्वेज कर देते हैं, जिससे उनके नंबर कट काट दिए जाते हैं। तो आप देख सकते हैं इसमें भाषा वन में भी तीस नंबर होते हैं, तीस नंबर के क्वेश्चन होते हैं, और भाषा टू में भी तीस क्वेश्चन होते हैं तीस नंबर के। अब इसमें पांचवा सब्जेक्ट होता है पर्यावरण अध्ययन, इसके भी तीस क्वेश्चन होते हैं और तीस नंबर के, और यह कुल पेपर डेढ़ सौ मिनट का होता है। दोस्तों इसमें आपको डेढ़ सौ मिनट का होता है और इसमें आपको जो जनरल कैटेगरी स्टूडेंट हो उनको नाइनटीन मार्क्स चाहिए होते हैं, और जो एस टी, ओ बी सी और एस सी के बच्चे होते हैं उनको एटी थ्री नंबर चाहिए होती है। तो दोस्तों मैं आपको अब सिलेबस बता देता हूँ कैसे क्या है। तो हिंदी पाठ्यक्रम परीक्षा वन जो पेपर फर्स्ट है दोस्तों, यह उसका सिलेबस है जो आपको बता देता हूँ। पहले इसमें दोस्तों भाषा वन होती है, भाषा बोधगम्यता। दोस्तों इसमें आपके दो अनुच्छेद आते हैं, दो अनुच्छेद, चाहे वो गद्य भी हो सकता है, नाटक हो सकता है, कोई कविता हो सकती है, या कोई निष्कर्ष व्याकरण हो सकती है, मौखिक योग्यता हो सकती है, उस संबंधित प्रश्न हो सकते हैं, वैज्ञानिक वर्णनात्मक तर्कमूलक, कुछ किसी तरह का दो कविता या गद्यांश की भी इस इन सब्जेक्ट से आ सकते हैं जो मैंने आपको ये दे रखे हैं, जो मैंने अभी आपको बताए हैं। दोस्तों इसकी पंद्रह मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं जो जो आपको अटेम्प्ट करने होते हैं। और दोस्तों जो पंद्रह नंबर के क्वेश्चन बाकी आते हैं वो आपके भाषा विकास का अध्ययन कला से आते हैं, जिसमें आपको अधिगम एवं अर्जन, भाषा अध्ययन अध्यापन के सिद्धांत, सुनने व बोलने की भूमिका, मौखिक और लिखित के विचार, रूप के विचारों के संप्रेषण के लिए किस भाषा के अधिगम के व्याकरण की भूमिका पर निर्देश, जिसमें भाषा की कठिनाई या त्रुटियाँ, विकार, भाषा पढ़ने की चुनौतियाँ, भाषा कौशल, भाषा बोधगम्यता, पूर्णता मूल्यांकन, अध्यापन, उपचार अध्यापन। तो दोस्तों आप ये तो आपको सुनने में अजीब लग रहा होगा, पर इनको ऐसे कुछ घबराने की जरूरत नहीं है, ये बहुत ही ईजी है। जब मैं आपको कराऊंगा तो आपको आसानी से समझ में आ जाएंगे, तो घबराए नहीं देख के। ये आपका देख सकते हैं, ये जो आपके दो पैसेज आएंगे, जो कविताएं भी हो सकती हैं, कुछ भी हो सकता है, उसमें आपके पंद्रह नंबर का हो गया, तो पंद्रह नंबर की आपकी पैडग हो जाएगी, जिसके ये, ये टॉपिक है जो मैं आपके कवर करवा दूंगा, जिसमें आपके ये पंद्रह नंबर कवर हो जाएंगे। तो आपको अगर आपने एक बार कर लिया तो आप आराम से तीस में से आप सत्ताईस अट्ठाईस नंबर आराम से ले सकते हैं, और जिसकी ज़्यादा अच्छी है वो तो तीस ही ले सकता है, उसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। इसमें अब पेपर सेकंड देख लेते हैं। पेपर सेकंड जो भाषा सेकंड होती है दोस्तों, उसमें भी यही सिलेबस होता है, उसमें कुछ अलग नहीं होता, उसमें भी दो ही आपके अनुच्छेद आएंगे या अनदेखे आएंगे, जिसमें आपको ये दे रखी है साहित्य, तर्कमूलक, वर्णनात्मक, वैज्ञानिक, बोधगम्यता, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे। उसके अलग आपको पंद्रह क्वेश्चन आएंगे, वो आपको अटैम्प्ट करने होंगे। उसके बाद आपकी जो मैंने आपको पीछे सिलेबस बताया था पेडागोजी का, वही सिलेबस इसका होता है, इसमें कुछ अलग देखने को नहीं मिलता, वही सिलेबस होता है सेम टू सेम, उसी में आपका दोनों कवर हो जाता है। अब आते हैं पेपर सेकंड CTET। जो पेपर सेकंड होता है जिसमें बच्चों, जिसमें आपको सिक्स टू एट क्लास के बच्चों को पढ़ाना होता है, एक एजिलिटी टेस्ट आपको पता ही, इसमें भी आपको जैसे पहले पेपर में देखना है ऐसे इसमें ही होता है। इसमें जैसे कि आप इसमें पहले साइकोलॉजी आ जाती है, बाल विज्ञान शिक्षण, इसमें आपको तीस क्वेश्चन तीस नंबर होते हैं। भाषा वन, जैसे मैंने बताया था हिंदी पहले लिए तो सेकंड इंग्लिश होगी आपकी, अगर फर्स्ट लैंग्वेज इंग्लिश है तो सेकंड लैंग्वेज इंग्लिश हिंदी होगी आपकी। तो इसमें तीस तीस नंबर के क्वेश्चन होते हैं, तीस क्वेश्चन तीस नंबर के होते हैं। इसमें जो फोर्थ सब्जेक्ट होता है दोस्तों, जैसे कि आपने इसमें उसमें तो आपने देखा था फर्स्ट उसमें एनवायरनमेंट स्टडी था, इसमें दोस्तों आपका एनवायरनमेंट स्टडी नहीं आता। इसमें आपको जैसे कि आपने विज्ञान से की है, जैसे आपने बीएड करने के बाद आपको पता है कि पेपर टू की परीक्षा देनी होती है, तो इसमें आपको अगर आपने विज्ञान से की है तो आपको विज्ञान के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे साठ नंबर के। अगर आपने मैथ्स से की है बीएड तो आपको मैथ्स के क्वेश्चन करने होंगे साठ अटैम्प्ट। अगर आपने सामाजिक अध्ययन से बीएड किया तो आपको सामाजिक अध्ययन के क्वेश्चन करने होंगे साठ। तो आपके जो सब्जेक्ट आपने चूज़ किया था बीएड में उसके अकॉर्डिंग आपके साठ क्वेश्चन आएंगे। इसके लिए आपको सिक्स टू एट क्लास की बुक पढ़नी पड़ती है।
उसमें से आपके ये सिक्सटी मार्क्स कवर हो जाते हैं। और ये तो इसे ये भी डेढ़ सौ नंबर पेपर होता है, इसमें डेढ़ सौ मार्क्स का होता है, जो क्राइटेरिया उसमें था उसी इसमें भी वही क्राइटेरिया फुलफिल करना पड़ता है। तो इसका सिलेबस देख लेते हैं। तो इसके सिलेबस भी दोस्तों जैसे पेपर फर्स्ट में था ऐसा कैसे इसमें कुछ देखने को अलग नहीं है, वैसे मैं आपको बता देता हूँ। जो हिंदी पाठ्य परीक्षा टू में जो सिलेबस होगा, भाषा वन होगी दोस्तों, उसमें आपके दो अनुच्छेद आएंगे। इसमें गद्य, नाटक, कविता आ सकती है दोस्तों, इसमें से कुछ भी आ सकता है, जिसमें आपको पंद्रह क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, आपको वे सोल्व करने होंगे। तो दोस्तों दूसरा पार्ट जो पंद्रह क्वेश्चन, जो पाँच नंबर है जो इसमें देख दिखा रखे हैं, पाँच प्रश्न आते हैं, ये भाषा विकास अध्यापन से आते हैं दोस्तों। इसमें अधिगम अर्जन, भाषा अध्यापन सिद्धांत, शून्य बोलने की भूमिका, मौखिक लेख रूप के विचार संप्रेषण के लिए किस भाषा के अधिगम में व्याकरण की भूमिका, ये काफ़ी टॉपिक्स आपने देखे थे, वैसे ही टॉपिक्स है ये। तो ये दोस्तों यहाँ पे मिस्टेक है, ये पंद्रह मार्क्स का होगा दोस्तों। जब पैडागोजी पंद्रह नंबर की आते पंद्रह नंबर का आपका ये पैसेज आते हैं, तो ये पंद्रह पंद्रह नंबर के आपके ये आएंगे। ऐसे ही आपको जो आप अगर आप भाषा सेकंड चुनते हैं ऐसे सिलेबस में देखने को मिलेगा, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इसमें कुछ अलग नहीं, दोनों का सिलेबस जो भी आपके पेपर एक तरह से आप ये मान लो पेपर फर्स्ट और सेकंड दोनों का सिलेबस सेम है हिंदी का, कुछ अलग नहीं है, बस उसमें जो लैंग्वेज का फ़र्क पाता और उससे अलावा कुछ नहीं पाता। तो आप किसी तरह से डरे नहीं, घबराए नहीं, तो आराम से आप चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी हमारे साथ जुड़े रहना, तो आपको किसी तरह की प्रॉब्लम नहीं आने देंगे। और कोई भी डाउट होगा तो आप हमें कभी मैसेज कर सकते हैं, हम आपके हर मैसेज का रिप्लाई ज़रूर देंगे। तो दोस्तों ये थी आपके लिए सीटेट का हिंदी का सिलेबस जो मैंने आपको अभी बताया है। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के पास ये इन्फॉर्मेशन पहुँच सके। तो thank you दोस्तों।